दोस्तों गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का sheetal uttarakhandi vlog में। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Pahadi eskoss ki sabji। तो ये है दोस्तों Pahadi eskoss, इसे ब्रह्म कद्दू भी कहा जाता है, लेकिन हम इसे इस्कोस बोलते हैं। रही हूँ Pahadi eskoss ki mix sabji। तो इस्कोस मैंने आपको बता दिया है, तो इसी तरीके से होता है इस्कोस। और पूरी वीडियो देखिए दोस्तों। तो पहले मैं जो ये है मिक्स सारी सब्जी, जो मैंने बड़ी और जो मैंने आलू और जो मैंने इस्कोस ले रखा है, इसको मैं पहले कुकर में डालूँगी और एक सीटी लगाऊंगी दोस्तों इस पर। और जब तक इस पर सीटी लगती है तब तक मैं अपना प्याज टमाटर और इसका तड़के का सामान मैं तैयार करूंगी और इस पर लगा दूंगी एक सीटी, क्योंकि इजी तरीका है ये और टाइम भी हो गया है दोस्तों, तो मुझे जल्दी जल्दी बनाना है। और पूरी वीडियो देखिए दोस्तों। तो दोस्तों ये मैं आपको बता रही हूँ, ये है Pahadi eskoss दोस्तों, जो कि मैंने पहले भी आपके साथ शेयर कर दिया है, बता दिया है आपको हाथ पे लेके। और ये अभी आप देख सकते हो ये तीन इस्कोस हैं, इसमें से एक ख़राब निकल गया था और बाकी दो की मैंने सब्ज़ी बनाई और चार मैंने छोटे-छोटे आलू ले रखे हैं। और ये मैंने हरे वाले टमाटर और एक लाल वाला टमाटर और एक प्याज और हरी मिर्चें ले रखी हैं दोस्तों। तो अभी मैं ये सब्ज़ी को काटूंगी। तो ये अभी आप देख सकते हो ये मैंने सब्ज़ी सारी काट दी है अपनी, और आपको बता भी रही हूँ मैं। और कुकर में मैं इस सब्ज़ी को रख रही हूँ और मैंने साथ में बड़ी भी भिगो रखी थी, जैसा कि मैंने आपको साथ शेयर किया कि मैं मिक्स सब्ज़ी बना रही हूँ दोस्तों।
तो दोस्तों इसको मैं चढ़ा दूंगी अभी गैस पे, और <coughs> गै-, गैस पे चढ़ाने के बाद जब ये पक जाएगा तो तब मैं आपको बताती हूँ दोस्तों सीधा इस सब्ज़ी को। तो चलिए दोस्तों इसको चढ़ाती हूँ मैं गैस पे। थोड़ा सा मैं इसमें पानी और थोड़ा सा मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी और इसको चढ़ाऊँगी गैस पे दोस्तों।
तो सब्जी को गैस में रखने के बाद मैंने अपने जो ये है टमाटर और प्याज मैंने काट दिया था दोस्तों। तो ये मैंने तीन हरे वाले टमाटर, एक लाल वाला टमाटर काट रखा है और एक अदरक का टुकड़ा। और ये जो मैंने मिर्ची बताई थी आपको, ये मैंने काट रखी है, ये तीखी मिर्ची हैं। और ये प्याज मैंने काट रखा है और एक मैंने कड़ी पत्ते की टहनी ले रखी है। तो ये मैंने तड़के की तैयारी कर दी है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था। और अभी मेरी जो है सब्ज़ी भी ये पक गई है, तब तक पहले तड़का लगा देंगे जब तक मेरी सब्ज़ी में सीटी आती है। तो ये मैं तड़के की तैयारी कर रही हूँ, सरसों के तेल में बना रही हूँ मैं इस सब्ज़ी को। तो मैं इसमें सबसे पहले जीरा ऐड कर दिया है, फिर इसके बाद मैंने थोड़े से इसमें खड़े मसाले ऐड कर दिए थे दोस्तों। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये हींग, जो कि आपको मैं बता भी रही हूँ। तो ये हींग की बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है सब्ज़ी में, दाल में। तो मैं इसमें ऐड कर दिया है ये हींग। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दोस्तों ये अदरक, जो मैंने अदरक काट के रखा हुआ है। अदरक का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है सर्दियों में। तो ये मैं मिर्ची और अदरक दोनों एक साथ इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको थोड़ा सा भूनने दूंगी मैं। तो अदरक और जो ये मिर्ची है वो चटकने लग गई थी दोस्तों। तो ये मैं करछी से इसको मिला रही हूँ और जो ये खड़े मसाले हैं ये भी इसमें अच्छे से ब्राउन हो रहे हैं दोस्तों। तो इसके बाद दोस्तों मैं इसमें ऐड करूँगी अपना ये कड़ी पत्ते की टहनी तो कड़ी पत्ते की टहनी पहले से धो दी थी मैंने। तो ये हमारे इधर बहुत ज़्यादा कड़ी पत्ते होते हैं तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कड़ी पत्ता, लेकिन जिस सब्ज़ी में पड़ता है मैं उसी सब्ज़ी में ऐड करती हूँ कड़ी पत्ते को। तो ये अभी आप देख सकते हो, साथ ही मैं इसमें प्याज ऐड कर रही हूँ और प्याज को मैं अच्छी तरीके से ब्राउन कर दूँगी और ये मसाले जो दोनों, जो मैंने सारी चीज़ें डाली हैं, इसको अच्छे तरीके से मैं ब्राउन कर दूँगी। अभी ये अच्छे तरीके से ब्राउन हो गया है, टमाटर भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और थोड़ा सा मैं इसमें नमक डाल दूँगी, लगा देंगे इसमें ढक्कन। और इसके बाद मैं आपको बता रही हूँ जो मैंने सब्ज़ी गैस में रखी हुई थी सीटी लगाने के लिए तो ये है सब्ज़ी दोस्तों, जो इस्कोस और आलू है दोस्तों, ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गए हैं और अच्छी तरीके से पक भी गए थे दोस्तों। तो ये मैं अभी हटा रही हूँ। ये कढ़ाई के ढक्कन जो है इसको हटा रही हूँ। ये हरे वाले टमाटर हैं, ये गलते नहीं है और जो ये लाल वाला टमाटर डाला था ये तो एकदम से गल गया था, लेकिन सब्ज़ी पकते पकते ये टमाटर मेरे अच्छे से गल जाएगा। इसमें मैं कुछ मसाला ऐड कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें आमचूर पाउडर डाला, किचन किंग डाला और कश्मीरी मिर्च डाली और अपने घर के मसाले इसमें ऐड किए दोस्तों। तो अच्छे से मैं इसको मिला दूँगी। ये अभी आप देख सकते हो, थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी जो ये मैंने अपनी उबली हुई सब्ज़ी है, इसको मैंने इसमें डाल दिया है। और अच्छी तरीके से मैं दोस्तों इसको मिला दूँगी और बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। ऐसे पहले तड़का तड़का इसका तैयार करना है दोस्तों। और फिर उसके बाद इसमें सब्ज़ी ऐड करनी है। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। चावल में मुझे बहुत अच्छी लगती है इस तरीके की सब्ज़ी। तो मैं इसमें ढक्कन लगा दूँगी और थोड़ी देर बाद अभी आपको मैं बता रही हूँ। तो ये सब्ज़ी जो है अच्छी तरीके से पक गई है।
तैयार है।
मसाले तो पहले से ही पके हुए थे, लेकिन फिर भी मैंने एक दो ढक्कन, एक दो बार इस पर उबाल आने दिया दोस्तों। और लास्ट में मैं इसमें कस, जो कस्तूरी मेथी है दोस्तों तो उसको ऐड कर रही हूँ दोस्तों। तो ये अभी आप देख सकते हो, ये मैं अच्छे तरीके से इसको ऐड कर दिया है। लास्ट में अभी खाने का टाइम हो गया है तो मैं अभी आपको ये सब्ज़ी बता रही हूँ दोस्तों, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यमी बन के तैयार हुई थी दोस्तों। तो ये अभी आप देख सकते हो, मैं इसको मिला रही हूँ और आपके साथ शेयर भी कर रही हूँ दोस्तों। तो ये थी दोस्तों मेरी आज की पहाड़ी इस्कोस की सब्ज़ी दोस्तों, मिक्स सब्ज़ी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनके तैयार होती है दोस्तों, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आपके इधर इस्कोस होते हैं तो दोस्तों।
तो दोस्तों ये है मेरी फाइनली सब्ज़ी।
तो ये अभी खाने का टाइम भी हो गया था तो मैं अभी ये है दोस्तों खाना खा रही हूँ मैं अभी। तो ये तेज़ पत्ते को मैंने रख दिया है अपने साइड में और एक नींबू का अचार और लहसुन का अचार ले रखा है। तो यही है मेरा आज का पहाड़ी लंच दोस्तों, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यमी बन के तैयार हुआ था दोस्तों। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रही हो मेरी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।
और दोस्तों ये अभी आप देख सकते हो सब्जी का कितना अच्छा कलर आया हुआ है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही थी ये खाने में भी।
तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया है अपना पहाड़ी लंच, तो ये इस्कोस की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो रही है दोस्तों। और आपको पता ही है हम पहाड़ी इसी तरीके से हाथ से खाते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी हो रही है दोस्तों और मैंने बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से इसको बनाया है। आप यहाँ से मुझे देखते <clears throat> देख रहे हो दोस्तों और आपके यहाँ भी बहुत ज़्यादा होती है ये ये इसको तो इस तरीके से मिक्स सब्ज़ी बनाइए और खाइए पिए और मज़े कीजिए दोस्तों। मिलूँगी आपसे एक न्यू ब्लॉग में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और मुझे यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।